सुप्रीम कोर्ट से हरी झंडी मिलने के बाद निकाय चुनाव का रास्ता उत्तर प्रदेश में साफ हो चुका है और अब कहीं ना कहीं जो सियासी दल हैं वो निकाय चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं, क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इसे सेमीफाइनल की तरह देखा जा रहा है। और अगर सत्ताधारी बीजेपी की बात करें तो निकाय चुनाव को लेकर पार्टी की कल बड़ी बैठक प्रदेश मुख्यालय पर होनी है। सुबह 11 बजे ये बैठक बुलाई गई है। निकाय चुनाव को लेकर रणनीति पर तो चर्चा होगी ही, साथ ही साथ जिस तरीके से नई टीम की घोषणा हुई है, जो नवनियुक्त पदाधिकारी हैं उनकी भी पहली बैठक बुलाई गई है। विजय बहादुर पाठक जी हैं हमारे साथ, एमएलसी भी हैं और नई टीम में भी एक बार फिर से। विजय जी, कल जो बैठक बुलाई गई है, रणनीति भी तय होगी, परिचयात्मक बैठक भी होगी।
अभिनव जी, टीम तो नई घोषित हुई है तो स्वाभाविक है एक परिचय होगा। परिचय ज़्यादातर पुराने लोग हैं, कुछ थोड़ा बहुत परिवर्तन है आंशिक, जैसा अध्यक्ष जी ने कहा भी, लेकिन निश्चित तौर पर निकाय चुनाव सामने है, बूथ सशक्तिकरण का अभियान चल रहा है, भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है छः अप्रैल को, तो जो विविध कार्यक्रम है उन कार्यक्रमों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। परिचय तो होगा ही होगा, सारे पॉलिटिकल लोग हैं तो सबका परिचय है, लेकिन वही एक औपचारिकता है। लेकिन आगे के जो आगामी कार्य हैं, पदाधिकारी बैठक है तो जो आगामी कार्य योजना है, कार्य हैं, उनको लेकर चर्चा करेंगे।
और 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले निकाय चुनाव एक सेमीफाइनल, इसलिए बीजेपी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती।
देखिए, बीजेपी तो चौबीस गुणे सात, तीन सौ पैंसठ दिन काम करने वाला दल है, इसलिए निकाय चुनाव है, आगे के चुनाव है, अभी सहकारिता के जो चुनाव चल रहे हैं उसमें भी आपने देखा कि कितनी बड़ी सफलता मिली है। तो निश्चित तौर पर कार्यकर्ता काम करता है तो वो अनवरत काम करता है, हम पार्ट टाइम पॉलिटिक्स वाले नहीं हैं, तो कार्यकर्ता काम करता है, मिलकर काम करता है।
तो बिल्कुल देखिए, कल जो बैठक बुलाई गई है उसमें जो प्रदेश उपाध्यक्ष बनाए गए हैं वो भी मौजूद रहेंगे, जो प्रदेश मंत्री हैं वो भी मौजूद रहेंगे और प्रदेश महामंत्री भी मौजूद रहेंगे। लेकिन इस नई टीम में चेहरे ज़्यादातर पुराने हैं, इसलिए पार्टी ने हो सकता है पुराने चेहरों पर भरोसा जताया हो, क्योंकि वो कई चुनाव करा चुके हैं, चुनाव में लगातार जीत मिली है। और अब कल जो ये बैठक होगी, खासतौर से फोकस निकाय चुनाव है, प्रभारियों की भी नियुक्ति होनी है, लोकसभा चुनाव को लेकर भी रणनीति तय होनी है। यानी 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर नई टीम की जो सबसे पहली परीक्षा है वो निकाय चुनाव है और अब तैयारी बीजेपी की निकाय चुनाव को लेकर है। कैमरा जितेंद्र के साथ अनवर शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।